नमस्कार साथियों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है चैनल competition adda में। आज की ये वीडियो उन सभी के लिए बहुत ही खास है, बहुत ही महत्वपूर्ण है, जो मध्य प्रदेश पुलिस भर्ती परीक्षा 2020 की तैयारी कर रहे हैं। चाहे वो कांस्टेबल का एग्ज़ाम हो या एसआई का एग्ज़ाम हो, दोनों के बारे में हम बात करेंगे। हम इस वीडियो पे जिन पॉइंट्स पे बात करने वाले हैं वो मैं पहले आपको एक शॉर्ट में बता देता हूँ। हम बात करेंगे टोटल vacancy के ऊपर कि कितनी टोटल एक्सपेक्टेड वैकेंसीज हैं, क्योंकि जो भी अभी लेटेस्ट न्यूज़ मिली है उसके अकॉर्डिंग मैं आपको बताऊंगा और उसका सोर्स क्या है वो भी मैं आपको बताऊंगा। साथ में किस ज़िले में कितनी वैकेंसीज हैं, क्योंकि वैकेंसीज इस बार संभाग वाइज निकाली जाएंगी, ज़िले वाइज निकाली जाएंगी। और साथ में जो सबसे महत्वपूर्ण पहलू है वो है पहले physical एग्ज़ाम होगा या written एग्ज़ाम होगा। तो इस पर हम क्लियर बात करेंगे कि physical एग्ज़ाम पहले होने वाला है या पहले written एग्ज़ाम, क्योंकि जब तक ये क्लियर नहीं होता तब तक जो तैयारी में है वो मन नहीं लग पाता है, क्योंकि क्लियर आपके पास एक स्ट्रेटजी आप नहीं प्लान कर पाते हो। साथ में कब तक ये भर्ती हो पाएगी और उसके लिए क्या आदेश हैं आने वाले दिनों में, हम वो सब आपको इस वीडियो में दिखाएंगे। एग्जामिनेशन सेंटर्स वगैरह सब के बारे में बात करेंगे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले आपसे मेरी रिक्वेस्ट है, अगर आपको जानकारी सही लगे और आने वाले समय में आपको पुलिस भर्ती या किसी भी अन्य मध्य प्रदेश की भर्ती से रिलेटेड कोई भी जानकारी चाहिए हो तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और साथ में बेल का आइकॉन प्रेस कर दें ताकि आने वाले दिन में जो भी वीडियो हम अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं बात करता हूं कि जो वीडियो का सोर्स है, आप यहां देख सकते हैं ज़िले वाइज पहले तो वैकेंसीज शिवपुरी, अशोकनगर, दतिया, गुना, ये है जो भी है, आप इसको पाउच करके स्क्रीनशॉट लेकर आप पढ़ सकते हो, ठीक है। साथ में यहाँ आप देख सकते हो शहडोल संभाग में 170 पद, अनूपपुर, उमरिया, हर जगह के आप देख सकते हैं। आप पहले तो इनको स्क्रीनशॉट लेकर आप अपने पास रख सकते हैं, ठीक है। ये देखिए जबलपुर संभाग की वैकेंसीज हैं ये, और ये है रीवा संभाग की वैकेंसीज। रीवा में 180 पद हैं, सतना में 128 पद हैं। तो आप इनका स्क्रीनशॉट लेकर रख लीजिए। साथ में अब मैं आपको बताता हूँ इसका सोर्स क्या है। तो एक चैनल है new government vacancy dot com, इन्होंने हर एक संभाग वाइज, हर एक ज़िले वाइज वैकेंसीज अपने वेबसाइट पे प्रदर्शित कर दिया है। लेकिन अभी तक मैं आपको बता दूं, ऑफिशियल नोटिफिकेशन कोई भी जारी नहीं किया गया है कि किस संभाग में या किस ज़िले में कितने पद हैं। ये जो भी इन्होंने अपनी वेबसाइट पर डाला है, इनके पास क्या सोर्स था और किस तरीके से इन्होंने डाल दिया है, ये कह पाना बहुत मुश्किल है। लेकिन ये मैं आपको इंश्योर कर सकता हूँ कि अभी तक कोई भी ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी नहीं किया गया है। तो हमेशा ऑफिशियल नोटिफिकेशन का वेट करें और ऑफिशियल नोटिफिकेशन पे ट्रस्ट करें। लेकिन आपके सामने ये जानकारी रखना मेरे लिए ज़रूरी थी, इसलिए मैंने आपको बताया। और कुल पद की अगर हम बात करें तो आप यहाँ कुल पद देख सकते हैं।
नौ हज़ार पाँच सौ इन्हीं के साइड पे डाला गया है, ठीक है। नौ हज़ार पाँच सौ पद कांस्टेबल जीडी में निकाले गए हैं और बाकी जितने भी ट्रेड कुक हो गए इनके लिए कोई पद नहीं है। तो मैं तो इस जानकारी को सत्य नहीं मानता हूँ, ऑफिशियल नोटिफिकेशन के आधार पे ही मैं बात करता हूँ दोस्तों। इसके बाद हम बात करते हैं कि लिखित परीक्षा होगी पहले या physical होगा। तो उसके लिए देखिए जो मेरे पास रिलेवेंट जानकारी है वो मैं आपके पास डायरेक्ट रखता हूँ। ये आदेश है, ठीक है, जिसके ऊपर सारे काम किए जा रहे हैं, जिसके जिस पे डिपेंड है। तो इसमें आदेश दिया गया था हर एक के ज़िले में एसपी महोदय को कि 15 दिसंबर 2019 तक अपने अपने ज़िले में जो एग्जामिनेशन सेंटर्स हैं उनको चिन्हित करके आपको आगे के लिए कार्रवाई के लिए भेजना है। पेश को को जानकारी भेजनी है कि किस किस एग्जामिनेशन सेंटर में आप एग्जाम कराना चाहते हैं, ठीक है। और एग्जामिनेशन सेंटर्स में क्या सख्तियाँ रहेंगी, क्या सिक्योरिटी के लिए रहेंगे, ये रूल्स हैं, आप इसको भी वीडियो को पॉज करके पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो 15 दिसंबर तक के लिए जानकारी मांगी गई थी 2019, जो कि निकल चुका है। इसके बाद अब आगे क्या कार्रवाई है, तो आगे की कार्रवाई ये है कि हर एक ज़िलों में एग्जामिनेशन सेंटर्स को पॉइंट आउट कर लिए गए हैं, क्लियर कर लिए गए हैं कि इन इन एग्जामिनेशन सेंटर्स में पेपर होंगे, उनकी सिक्योरिटी के लिए हर एक काम किए जा रहे हैं, ठीक है। तो आने वाले दिन में लिखित परीक्षा ऑफलाइन मोड पे होगी, ये मैं आपको अभी से बता दूँ। साथ में हर ज़िले में ये आदेश जारी कर दिया गया है। तो वैकेंसी जो है आपकी वो बहुत जल्द देखने के लिए मिल सकती हैं पुलिस की, इसलिए अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो आप तैयारी अपनी और स्ट्रॉन्ग करें। साथ में मैं आपको बता दूं कि जो वैकेंसीज हैं आप ये एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि लास्ट जनवरी से मिड फेब फरवरी तक आपको ये वैकेंसीज देखने के लिए मिल सकती हैं। ऑफिशियल नोटिफिकेशन पे ही ट्रस्ट करें दोस्तों, क्योंकि कई मिथ्य फैलाए जाते हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया, अब इन वैकेंसीज़ का कोई आधार नहीं है क्योंकि कोई ऑफिशियल नोटिफिकेशन अभी तक विभाग द्वारा जारी नहीं किया गया है। तो रिलेवेंट जानकारी पाने के लिए और आने वाले दिन में और मध्य प्रदेश पुलिस या अन्य भर्ती परीक्षाओं के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों।